प्रबू प्रसाद चानल में सभी भाई बेनों का स्वागत है आज नारियल की बर्फी बनाएंगे नारियल की बर्फी बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए दो कप नारियल कसके लिया है जो वाइट भाग होता है उसको कसके लिया है एक कप चेनी दो तीन स्पून घी बादाम काट के लिया है गार्निश के लिए इलाइची पाउडर एक कप दूद पचास ग्राम खोवा ये स्वीटलस खोवा है एक मिक्सी जार में नारियल डाल रही हूँ दूद डाल रही हूँ इसको नाइस मिक्सी कर लेंगे अभी इसी में चीनी डाल रही हूँ ये भी नाइस मिक्सी कर लेंगे अभी इसको एक कडाई में डाल रही हूँ पकने रखेंगे ग्यास पर ये गरम होने तक एक ट्रे में घी लगाकर ग्रीस कर लेंगे थाली हो ट्रे हो मैं इस ट्रे में घी डालकर ग्रीस कर रही हूँ देखिए ऐसा देखिए अब ये नारियल भी पक रहा है इसको पकाएंगे हाथ नहीं छोड़ना है घुमाते ही रहना है ये पानी सारा सुकने तक इसको पकाते रहना है देखिए ऐसा देखिए पानी सारा सुक रहा है देखिए कितना अच्छा पानी सारा सुक गया है इलाइची पाउडर भी डाल रही हूँ इसको भी अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे अब भी इसमें खोवा डाल रही हूँ इसको भी अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे खोवा डालने के बाद स्लो आंच में इसको पकाना है देखिए अभी बन गया है अभी इसको ट्रे में निकाल रही हूँ जितना पतला चाहिए उतना पतला फैलाक सकते है पैचलर से इसको सेट कर लेंगे देखिए ऐसा अभी इसको बादाम से गार्निश कर रही हूँ ये एक घंटे के लिए ऐसा ही रख देंगे थंडा होने के बाद इसको काटेंगे देखिए थंडा हो गया है अभी इसको में काट रही हूँ जो हमको साइस चाहिए जो शेप चाहिए उस अनुसार काट लेंगे देखे कितना अच्छा पीस निकल रहा है देखे मैं निकाल के भी आपको दिखाती हूँ कितना सुन्दर पीस रेडी हो गया है अभी इसको सर्विंग बॉल में निकाल रही हूँ नारियल की बर्फी, कोकनट बर्फी, रेडी